हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल इन्फो ट्यूब में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप Bluetooth की मदद से कोई भी application apps game को भेज सकते हैं एक phone से दूसरे phone में दोस्तो के पर क्या होता है आपके phone में share it, job, gender इस टाइप का application नहीं होता है और दोस्तो आप अपने phone से दूसरे phone में game या apps भेजना चाहते हैं तो दोस्तो आपको काफी जादा problem होता होगा लेकिन दोस्तो आपको बिल्कुल भी टेंसर नहीं लेना है आज के इस वीडियो में आपको जो तरीका बताने वाला हूँ इसकी मैसा बहुत ही आसानी से किसी भी दूसरे phone के अंदर Bluetooth की मैसे कोई भी application या game को भेज सकते हैं बहुत ही आसानी से अगर आपको मालूम नहीं application कैसे भेज जाता है Bluetooth से और जो ही यहाँ पर APK का भी जरूवत नहीं है तो दोस्तो आज आपको यह गलती बिल्कुल भी नहीं करना है वीडियो को पूरा देखना है आज के इस वीडियो में आपको step by step सब कुछ बताने वाला हूँ तो दोस्तो देर किस बात की चलिए फटावरते इस वीडियो को में स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तो Bluetooth की मैस से कोई भी application एक फोन से दूसरे फोन में भेजने के लिए सबसे पहले आपको एक छोटा से application डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका link जो है आपको हमारे वीडियो को description box में देखने को मिल जाएगा उस application डाउनलोड कर लिजेगा बिना application के यह system काम नहीं करेगा यहाँ पर जिसे आप open कर लेते हैं डाउनलोड करने वाद यहाँ पर कुछ loading लेगा कुछ इस परकार का page आ जाएगा अब दोस्तों यहाँ पर जितना भी phone में आपके application होगा ना सब यहाँ पर देखने को मिल जाएगा अब यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी जादा application है तो यहाँ पर हम कोई भी एक छोड़ा से application को उठा लेते हैं उसके वाद simply आपको नीचे के side में share and send का button देखने को मिल जाएगा इस पर जो है आपको click कर देना है जैसे दोस्तों आप यहाँ पर click कर देते हैं कुछ इस परकार का page आपके सामने आ जाता है यहाँ पर आप Bluetooth से भीजना चाहते हैं तो simply आपको Bluetooth वाले बटन पर click कर देना है दोस्तों आप यहाँ पर click कर देते हैं आपका Bluetooth जो है यहाँ पर on करने के लिए बोलेगा आपको simply turn on वाले बटन को दबा देना है यहाँ पर आ जाते हैं कुछ इस परकार का page आपके सामने आ जाएगा यहाँ पर refresh लेगा अब दोस्तों आप जिस भी mobile phone के अंदर भेजना चाहते है न उस mobile को आपको खूल लेना है यहाँ पर देखने को मिल जाएगा वाइफाई के नीचे नीचे इस पर click करना है और यहाँ पर बटन देखने को मिल जाएगा इसको चालू कर देना है और दूसरे phone प्लूटूटूफ के दिस्ताजाइए, यहाँ अप देख सकते हैं, आपको अपने फोन के अदर फिरसे आ जाना है और यहाँ पर रिफ्रेस्च करना है, आप उपर से slide करके कुछ इस परकार से देख सकते हैं, यहाँ पर जो है application मैंने जो भी इस phone पे भेजा है, वो सभी आ रहा है, तो दोस्तो चलिए सब application आ जाता है, तो मैं आपको दिखाता हूँ, open करके, यही application है यह फिर दुस्ता कुछ आ रहा है, तो दोस्तो finally आप देख सक सकते हैं, दोनों phone के अंदर send successful हो गया, simply हम इस पर click कर दते हैं, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, वही application है, जो मैंने भेजा है, तो दोस्तो कुछ इस परकार से आप बहुत ही application भेज सकते हैं, Bluetooth की मझसे, वीडियो को like करना, साथ ही सा चैनल को subscribe करना, ना भूले,